ट्राइकस्पिड वॉल की बात करें तो एक दो तीन, और ये देखो अब जा रहा है, जा रहा है, जा रहा है, जा रहा है। Hello guys, today we'll be talking about the structure of heart, anatomy, मतलब Heart का स्ट्रक्चर किस तरीके से बना है इसके बारे में डिटेल में देखेंगे। और इंपॉर्टेंट है क्योंकि काफी लोग क्वेश्चन पूछते हैं कि सर हमें कार्डियक साइकिल समझ में नहीं आती है, हमें ईसीजी साइकिल समझ में नहीं आ रही है। वो क्यों होता है? क्योंकि structure of Heart ही डिटेल में समझा नहीं है। चलो Heart को Heart से समझ लेते हैं। ओके, तो आज हम क्या करने वाले हैं, सबसे पहले ये जो टॉपिक है इसको सिंप्लीफाइड वर्जन में सबसे पहले देखेंगे with the help of beautiful visuals. Okay, उसके बाद फिर एक्चुअल कॉन्सेप्ट जो है वो हम बिल्ड करेंगे। राइट, पहले फंडामेंटल्स क्लियर करेंगे, उसके बाद कॉन्सेप्ट बिल्ड करेंगे। वहां पे हम देखेंगे location, origin, covering, septum, walls, function of wall, muscles क्या है, internal structure of the heart, सब कुछ चीजें डिटेल में देखेंगे। फाइन, ओके, चलो शुरू करते हैं। सबसे पहले let's talk about the what is open circulatory system and what is close circulatory system. अब यहाँ पे आप देखो यार, इसके पास भी Heart है, इसके पास भी Heart है। Heart क्या है? Heart is nothing but the pumping organ. Okay, heart क्या करता है? Heart का एक ही काम है कि आपके बॉडी में जो ब्लड है उसको पंप करना। पंप क्यों करना है? ताकि सर्कुलेट हो सके, राइट। मतलब यहाँ पे मेरा Heart है तो यहाँ से लेके ब्रेन तक भी ब्लड जाना चाहिए, तो क्या करना पड़ेगा? ब्लड को फोर्सफुली भेजना पड़ेगा। फोर्सफुली भेजने के लिए हमें चाहिए एक pump. Okay, so heart is the pumping organ, right. तो यहाँ पे देखो अर्थवॉर्म के पास Heart है, यहाँ पे आर्थ्रोपोडा that is insect के पास भी Heart है। लेकिन यहाँ पे एक चीज हमें अलग दिखाई दे रही है, Heart से ब्लड निकल रहा है और यहाँ पे देखो इस तरीके से यहाँ पे जो टिश्यू रहेगा, यहाँ से जो थ्रू द डिफ्यूजन यहाँ पे न्यूट्रिएंट डिलीवर किए जाएंगे एंड जो ब्लड है फिर से रिटर्न कर दिया जाएगा यहाँ पे। फाइन, ये चीज़ हो गई। अब यहाँ पे देखो, यहाँ पे फॉर एग्जांपल यहाँ पे टिश्यू है, यहाँ से भी ब्लड यहाँ से आया, यहाँ से आया और यहाँ पे क्या हुआ, ब्लड यहाँ पे टोटली ओपन यहाँ पे हो गया, मतलब टिश्यू, टिश्यू के पास ब्लड को शॉवर कर दिया, टिश्यू को ब्लड से शॉवर कर दिया यहाँ पे। सो यहाँ पे ये जो है हम यहाँ पे देख रहे हैं, this is a open circulatory system and this is a close circulatory system. Circulation क्या है? क्लोज है, ब्लड ओपन नहीं हो रहा है, राइट। ब्लड से न्यूट्रिएंट डिराइव कर दिए जा रहे हैं through the diffusion, through active diffusion, through passive diffusion. Okay, यहाँ पे जबकि हमें दिख रहा है कि the circulation is a open circulation. Okay, so this is a close circulatory system and this is a open circulatory system, right. Close circulatory system हमें दिखाई देते हैं एनिलिड्स में, कॉर्डेट्स में, राइट, एनिलिडा, अर्थवर्म, राइट। इनके पास क्या है, क्लोज सर्कुलेटरी सिस्टम है, जबकि जबकि ये जो लोग हैं, जो गरीब लोग हैं, उनके पास ओपन सर्कुलेटरी सिस्टम है। क्योंकि देखो यार, अगर मुझे ब्रेन तक अगर ब्लड अगर मुझे पहुंचाना है तो मुझे क्लोज सर्कुलेटरी सिस्टम चाहिए। मैं एकदम से हार्ट से ब्लड बाहर नहीं भेज सकता कि जा भाई तू ब्लड की तरफ जा, तो मुझे पाइपलाइन लगती है, क्लोज पाइपलाइन के थ्रू ही मैं ब्लड जो है ब्रेन तक डिलीवर कर सकता हूँ। तो that's why I need a close circulatory system. जो एडवांस एनिमल्स है उनको मिल, उनके पास है। और जो arthropods, right, largest phylum and the second largest phylum mollusc, उनके पास है ओपन सर्कुलेटरी सिस्टम। क्लियर है, राइट। अब देखते हैं कि एग्जैक्टली हार्ट का स्ट्रक्चर क्या होता है। सो, ये है अपना हार्ट। हम्म? अब यार ये हार्ट देख के तो अलग ही दिख रहा है देखने में, क्योंकि जो बॉलीवुड मूवीज ने जो हमें हार्ट पढ़ाया है वो तो ये है, राइट। चलो इसी से ही हार्ट के स्ट्रक्चर को समझते हैं। Okay, so this is how the heart pumps. मतलब क्या है, हार्ट के पास ब्लड आता है और हार्ट पंप कर देता है, उसको बाहर भेज देता है। कुछ भी नहीं करता है हार्ट, सिर्फ पंप करता है। ब्लड आता है, पंप बाहर भेज देता है, लेता है बाहर भेज देता है, राइट। ये देखो, राइट, आया, ब्लड रिसीव किया, फिर से पंप किया, रिसीव किया, फिर से पंप किया, सो धक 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 धक, राइट, लाइक दिस। फाइन, ये चीज हमारी क्लियर हो गई है। अब अगर हम हार्ट को देखें तो हमें दिखेगा the heart is covered by one layer. हमने देखा था liver is covered with a Glisson's capsule, हमने देखा that the lung is covered with a pleura, वैसे ही heart is covered with pericardium. Okay, so this is a pericardium और pericardium is the covering of the heart. Clear है, वेरी गुड। अब पेरिकार्डियम और जो हार्ट, एक्चुअल हार्ट है, उसके बीच में है पेरिकार्डियल फ्लूइड। ये शॉक एब्जॉर्बिंग का काम करता है, राइट, कि कोई अगर मार देगा तो हमने बाहर से प्रोटेक्टिव कवरिंग लगा दिया है। Heart is such a precious organ, इसलिए थोरेसिक कैविटी में रखा है, बोनी कवरिंग के अंदर हार्ट को हमने बिल्कुल संभाल के रखा है, क्योंकि अगर पंपिंग ऑर्गन ही अगर डैमेज हो गया तो ब्लड तो सर्कुलेट नहीं होगा, इंस्टेंट डेथ हो जाएगी। तो हमने बिल्कुल वेल प्रोटेक्टेड कवरिंग के साथ हार्ट को थोरेसिक कैविटी में रखा है। This is a pericardium having a pericardial fluid. Fine, okay, अब बढ़ते हैं आगे। तो हार्ट के अंदर हमें कुछ दिखते हैं partition, this is called as a septum. Septum मतलब सेपरेट करने वाला पोर्शन। सो इस टाइप का हमें एक दिखता है पार्टीशन। कुछ नहीं, एक टिश्यू है जो हार्ट को डिवाइड कर देता है, right sided heart and this is a left sided heart. जो भी हम डायग्राम्स देखते हैं हमारे बुक्स में, जब भी आप मेडिसिन पढ़ोगे आगे एमबीबीएस में, तो हमारा एक पैटर्न फिक्स है। हम कंसिडर करते हैं कि जो इंडिविजुअल है वो इस पोजीशन में खड़ा है। Okay, this is called as the normal anatomical position of the body. और जो हम अब हार्ट देख रहे हैं वो हार्ट यहाँ पे है, मतलब ये side, this is the right side, this is the left side, हमेशा याद रखना।
So this is the right side of the heart, this is the left side of the heart. Clear है? ओके, और यहाँ पे एक और एक हमें पार्टीशन दिखाई देता है, राइट, इस टाइप से, राइट। अब चलो यार, एक दो पार्टीशन की वजह से Heart जो है टोटल चार कंपार्टमेंट में डिवाइड हो गया है। जो स्मॉल कंपार्टमेंट है उसको कहते हैं एट्रियम, जो बिगर कंपार्टमेंट है, राइट, इसको कहते हैं ventricle. Ventricle is nothing but the chambers. Okay, अब ये राइट साइड में है तो इसको कहते हैं राइट एट्रियम, जो नीचे के साइड में राइट साइड में उसको कहते हैं right ventricle. This is the left side में है इसलिए लेफ्ट एट्रियम कहा, और ये जो पार्ट है इसको कहा लेफ्ट वेंट्रिकल। मतलब this is like a heart एक घर की तरह है जिसमें चार कमरे हैं। ओके, और हमें क्या करना है, Heart के थ्रू ब्लड को बाहर पंप करना है। हुँ? अब ध्यान से देखना क्योंकि यहां से ही धीरे धीरे फिर हम कॉम्प्लेक्स चीजों की तरफ बढ़ने वाले हैं। Okay, so this is the vena cava. The name of this particular vessel is called as superior vena cava. ये क्या करता है, बॉडी का जो सब डीऑक्सीजनेटेड ब्लड है, बॉडी का जो सब कुछ डीऑक्सीजनेटेड ब्लड है वो यहाँ पे सुपीरियर वेना कैवा के थ्रू यहाँ पे राइट एट्रियम में ड्रेन होता है। Yes, there is superior vena cava and then there is inferior vena cava. दो वेना कैवा के थ्रू बॉडी का जो डीऑक्सीजनेटेड ब्लड है ये यहाँ पे डिलीवर किया जाता है Heart को। मतलब क्या हुआ, फॉर एग्जांपल ये मान लो आपका पैनक्रियाज है। ओके, सो हमारे पास क्या है, Heart से, ये है अपना Heart, Heart से ऑक्सीजनेटेड ब्लड निकलता है, यहाँ पे पैनक्रियास के पास गया, पैनक्रियास ने ऑक्सीजन ले लिया, अब यहाँ पे और उसने कार्बन डाइऑक्साइड दे दिया। ओके, कार्बन डाइऑक्साइड दे दिया मतलब ये डीऑक्सीजनेटेड ब्लड है, यहाँ से ऑक्सीजन निकाल दिया गया है। अब ये deoxygenated blood through superior vena cava heart के पास आता है। This is how the structure is, right, clear है। सो कौन लाता है Heart के पास ब्लड, तो superior vena cava and inferior vena cava यहाँ पे ब्लड लाते हैं। Inferior, superior vena cava, inferior vena cava, यहाँ पे आपको एक और इंफीरियर वेना कैवा दिखाई देगा जो यहाँ पे नहीं दिखा है, बाद में उसको देखेंगे। क्लियर है, राइट। तो ये देखो, ये ब्लड यहाँ पे आ रहा है, ध्यान से देखना हम। अब ये ब्लड आ गया, आ गया, आ गया, यहाँ पे हमने राइट एट्रियम के पास उसको डिलीवर कर दिया। ध्यान से देखना, अब बड़ा ही इंटरेस्टिंग सा चीज हो रही है। हम्म? राइट एट्रियम पे डीऑक्सीजनेटेड ब्लड आया है, ब्लू कलर का है, डीऑक्सीजनेटेड दिखाई दिया है। अब right atrium and right ventricle they are interconnected, दोनों के बीच में एक कनेक्शन है, दोनों के बीच में एक ब्रिज है, एंड थ्रू that bridge अब ये क्या होता है, ब्लड यहाँ पे राइट एट्रियम के बाद वो राइट वेंट्रिकल में आता है। जब हमें धक धक सुनाई देता है तब एक्चुअल में Heart में क्या हो रहा है, जो राइट एट्रियम से ब्लड राइट वेंट्रिकल में आया, हम्म? राइट। अब देखो क्या होता है, अब यहाँ पे क्या होता है, ये जो राइट वेंट्रिकल है यहां से ब्लड फिर से बाहर की तरफ भेज देता है। ओके, लाइक दिस। अरे ये तो पीछे चला गया, हम्म, सही बात है यार। मतलब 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 आपने यहाँ पे ब्रिज खड़ा कर दिया। अब आप क्या कर रहे हो, Heart को पंप कर रहे हो, मतलब Heart इस तरीके से पंप होता है, तो जो ब्लड जिस रास्ते से आया उसी रास्ते से पीछे भी तो चला जाएगा, जबकि उसने जाना चाहिए आगे, राइट। आप बने रहना मेरे साथ, कंसेप्ट बिल्कुल स्ट्रॉन्ग कंसेप्ट बिल्ड होंगे आपके, ध्यान से सुनना।
Heart जब पंप होगा तो क्या होगा, ये जो ब्रिज हमें यहां से दिख रहा है ये पीछे भी तो चला जाएगा, राइट, लाइक दिस। जिस तरीके से ये आगे आया, जब Heart पंप हुआ, यहां से आया, यहां आया, तो नेक्स्ट पंप के वक्त ये तो पीछे चला जाएगा, तो ये नहीं होना चाहिए। इसलिए यहाँ पे क्या है, इसलिए नेचर ने यहाँ पे वॉल लगा दिए है। क्या लगा दिए है? वॉल। और अब बिकॉज ऑफ वॉल क्या होता है, जैसे ही पीछे जाने की कोशिश करता है तो वॉल बंद हो जाता है। ध्यान से देखना, अब जब Heart पंप होता है तो ये ब्लड पीछे जाने की कोशिश करता है, लेकिन ये जो वॉल है, this is a one way wall, right, ये अलाउ नहीं करता है ब्लड को वेंट्रिकल से एट्रियम में जाने के लिए। ये देखो क्लोज हो गया, इसको कहते हैं, इस वॉल को कहते हैं tricuspid valve. Why the tricuspid name is given to this particular valve? Because can you see here, 1 2 3, there are 3 cusps. Cusps means 3 structures making up the wall. The structure is called as a tricuspid valve, right? Tricuspid valve lies between the right vent-, right atrium and right ventricle. Very, very important point, right? The function of the wall is to prevent the backward entry of the blood into the right atrium. Very, very important point. बढ़ रहे, आगे बढ़े, हम्म, आगे बढ़े, राइट कार्डियक साइकिल में तो और ज्यादा अच्छे से देखेंगे, लेकिन कंसेप्ट तो यहाँ पे बिल्ड हो रहे हैं, ध्यान से देखना है। Your concept should be crystal clear. अब यहाँ पे, यहाँ पे एक हमने ड्रेन पाइप लगा दिया है जो ब्लड जो है Heart से बाहर लेके जाएगा। अब यहाँ पे जैसे ही Heart पंप होगा तो ये ब्लड जो है यहाँ पे लंग के पास भेज दिया जाएगा through this particular pipe, right, like this, like this, like this. Okay, ध्यान से देखना क्या हुआ, जब Heart इस तरीके से हुआ तो यहाँ पे ये कॉन्ट्रैक्ट हो गया, तो कॉन्ट्रैक्ट हो गया तो जो अंदर का ब्लड है बाहर चला जाएगा, राइट, इस तरीके से यहाँ पे आ जाएगा। तो ये कौन है यहाँ पे, राइट, यहाँ पे भी वॉल है, क्योंकि सेम चीज होगी नहीं यार, एक बार ब्लड बाहर आ गया Heart से, ये पीछे नहीं जाना चाहिए, पता चला Heart बाहर भेज रहा है फिर से रिटर्न आ रहा है ब्लड, तो ये नहीं होना चाहिए, इसलिए यहाँ पे भी वॉल दिया है। Okay, so this is called as the pulmonary artery. ये जो पल्मोनरी मतलब लंग, लंग के पास ब्लड को लेके जाने वाली vessel is a pulmonary artery. Very very important point, very very important point. Pulmonary artery के पास जो वॉल है, the wall is known as pulmonary valve. Simple है। Okay, so what pulmonary artery is doing? Pulmonary artery is carrying blood from the right ventricle to the lung. Lung के पास क्यों लेके जाना है? क्योंकि ब्लड डीऑक्सीजनेटेड है। उस डीऑक्सीजनेटेड ब्लड में मतलब आरबीसी के पास अब ऑक्सीजन नहीं है, उसको ऑक्सीजन देना है, ब्लड में ऑक्सीजन हमें डालना है, इसलिए अब हम ब्लड को लंग के पास लेके जा रहे हैं through the pulmonary artery. And the point to be noted here my lord, pulmonary artery is the artery, नाम आर्टरी है लेकिन कैरी कर रही है deoxygenated blood. Otherwise in our body हम जो आर्टरी नाम है ये नाम देते हैं जब उस वेसल के अंदर ऑक्सीजनेटेड ब्लड हो तभी। लेकिन ये पल्मोनरी आर्टरी ये हमारे बॉडी में एक ऐसी आर्टरी है जो डीऑक्सीजनेटेड ब्लड को कैरी करती है। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट पॉइंट। अब आप कहोगे कि अगर ये डीऑक्सीजनेटेड ब्लड को अगर कैरी कर रहे हो तो सर इसको पल्मोनरी वेन बोलो ना आप, आप इसको पल्मोनरी आर्टरी क्यों बोल रहे हो? पहले बोल रहे हो पल्मोनरी आर्टरी है, बाद में बोल रहे हो कि ये डीऑक्सीजनेटेड ब्लड भी कैरी कर रहा है। वो हमने इसलिए किया है कि जो वेसल, जो वेसल, वेसल मतलब vein and arteries, the pipes in the our bodies, जो वेसल किसी ऑर्गन के पास अगर ब्लड लेके जाती है तो हम उसको आर्टरी कहते हैं। यहां पे ये जो वेसल है ये लंग के पास लेके जा रही है ब्लड, इसलिए इस वेसल को कहा गया है artery, that is pulmonary artery. Okay, clear हो? So pulmonary artery is the only artery, right, which carries the deoxygenated blood. ये पॉइंट क्लियर हो गया। ओके, अब बढ़ते हैं आगे, ध्यान से देखना, pulmonary artery, pulmonary valve, tricuspid valve, ये चीज क्लियर हो गई। अब यहां पे ऑक्सीजन तो हमने डाल दिया, अब यहाँ पे लंग में से हम ऑक्सीजन ले लेंगे और दे देंगे, ब्लड में डाल देंगे। अब यहाँ पे एक पाइप है जो लंग के थ्रू निकलता है और oxygenated blood, can you see here, can you see here, यहाँ पे जो ये जो पाइप है रेड कलर में है क्योंकि ये ऑक्सीजनेटेड ब्लड को कैरी करेगा, ब्लू में है जो डीऑक्सीजनेटेड ब्लड कैरी करेगा। ये चीज क्लियर हो रही है। अब देखो ये ऑक्सीजनेटेड ब्लड यहां से कैरी करेगा लंग के पास और लेफ्ट एट्रियम में लेके जाएगा, राइट। ये देखो ये यहां से ब्लड आया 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 और यहां पे हमने भेज दिया। ओके, ये चीज क्लियर हुई, क्लियर हुई, मतलब ब्लड यहाँ पे डीऑक्सीजनेटेड ब्लड यहाँ पे आया और ये देखो अब जा रहा है, जा रहा है, जा रहा है, जा रहा है, लेफ्ट एट्रियम में जाके पहुंचा है। तो ये कौन है जो लेके जा रहा है? इसका नाम है पल्मोनरी वेन, राइट। अब आप कहोगे पल्मोनरी वेन, लेकिन ये तो ऑक्सीजनेटेड है। यस, ये, ये यहाँ पे थोड़ा अलग चीज हो रही है, ध्यान में रखना। Examiner will try to catch you here. Pulmonary vein is the only vein in our body which carries oxygenated blood, otherwise veins carries deoxygenated blood. अब आप फिर से कहोगे कि सर अगर पल्मोनरी वेन ही अगर बोलना था उसको पल्मोनरी आर्टरी क्यों नहीं बोल रहे हो आप? जो चीज, जो वेसल ऑर्गन से दूर लेके जाती है ब्लड को, उसको हम वेन कहते हैं, इसलिए इस वेसल को हमने पल्मोनरी वेन कहा। But in fact pulmonary vein में ऑक्सीजनेटेड ब्लड है। क्लियर हो गया, क्लियर हो गया। यहाँ पे तो आपको समझ में आ गया होगा कि हाउ ऑक्सीजन जो है ये अल्वियोलाई है, वहाँ पे जो पार्टीशन है हमने देखा था एक्सचेंज मेम्ब्रेन के थ्रू ब्लड में आएगा ऑक्सीजन, CO2 को बाहर भेज दिया जाएगा, बाइकार्बोनेट के फॉर्म में CO2 को कैरी किया जाता है। ये सब चीजें हमने breathing and exchange of gases में देखी थी। ओके, क्लियर है। तो सबसे पहले सुपीरियर वेना कैवा के थ्रू ब्लड आया राइट एट्रियम में, राइट एट्रियम से राइट वेंट्रिकल में गया, ट्राइकस्पिड वॉल यहाँ के बीच में है, दोनों के बीच में। उसके बाद ब्लड को भेज दिया हमने पल्मोनरी आर्टरी के थ्रू लंग में, लंग में ब्लड का ऑक्सीजनेशन किया और ब्लड जो है थ्रू द पल्मोनरी वेन हमने लेफ्ट एट्रियम में भेजा है।
अब ये आ गया ऑक्सीजनेटेड ब्लड। अब फिर से लेफ्ट एट्रियम और लेफ्ट वेंट्रिकल को कनेक्ट करने के लिए एक ब्रिज है and which is well protected with this wall and through this wall blood passes. जैसे ब्लड पंप होता है, जो आपको धड़कन सुनाई देती है, तो ब्लड इस तरीके से यहाँ पे आता है। ओके, तो लेफ्ट वेंट्रिकल में आ गया और फिर से यार, फिर से पीछे नहीं जाना चाहिए, इसलिए हमने यहाँ पे वॉल लगा दिया। अब इस वॉल को क्या कहते हैं, कैन यू सी हियर, यहाँ पे तीन कप्स थे, यहाँ पे दो है। Okay, so this is called as the bicuspid valve. Okay, चीजें क्लियर हुई है। So this is a left ventricle, the wall between left atrium and left ventricle is called as a bicuspid valve. This is a tricuspid valve and there is another name for this wall, this is called as a mitral valve. This is called as a mitral valve. ये चीज मत भूलना, राइट साइड में ट्राइकस्पिड वॉल है, लेफ्ट साइड में mitral valve है। ओके, कैसे याद रखेंगे इस चीज को? सिंपल सी चीज बोल दो, माइट्रल, इसको माइट्रल मतलब क्या होता है? मित्रा, मित्रा मतलब फ्रेंड, सिंपल चीज। तो यहाँ पे जो अपना जो फ्रेंड है, वो फ्रेंड के पास कितने हाथ रहते हैं? अपने दो हाथ रहते हैं। So mitral valve is a bicuspid valve जो लेफ्ट साइड में है, क्योंकि अपना फ्रेंड जो है ये लेफ्ट हैंडेड फ्रेंड है, अपना लेफ्टी है। ओके, इस टाइप से कुछ याद रखना, लेकिन उसको कंफ्यूज मत होना। ओके, क्योंकि this is very very important wall, mitral valve, very very important point. Okay, clear हो रहा है? माइट्रल मतलब मित्रा, मित्रा मतलब फ्रेंड। आपके फ्रेंड के पास दो हाथ है, that is mitral valve is a bicuspid valve. आपका फ्रेंड लेफ्ट हैंडेड है, mitral valve is situated on the left side of the heart. चीज क्लियर हो रही है। अब बढ़ते हैं आगे, लेफ्ट वेंट्रिकल पे ब्लड आ गया है, ऑक्सीजनेटेड ब्लड, कोई प्रॉब्लम नहीं है। अब यहाँ से क्या होता है, अब यहाँ पे एक फिर से पाइप है और उस पाइप के थ्रू हमें, हम क्या करते हैं, ऑक्सीजनेटेड ब्लड पूरे बॉडी में भेज देते हैं, एकदम फोर्सफुली भेज देते हैं। ओके, और यहाँ पे भी हमें फिर से वॉल यहाँ पे दिखाई देगा। द वॉल, ये जो वेसल है जिसने कैरी किया ब्लड को outside, that is left ventricle से बाहर लेके गया, उसको हम कहते हैं एओर्टा। ओके, उसको हम कहते हैं एओर्टा। और यहाँ पे भी ये जो ओपनिंग है, यहाँ पे भी हमने वॉल दिया है, इसको कहते हैं एओर्टिक वॉल। क्लियर है? यहाँ पे पल्मोनरी आर्टरी के पास जो वॉल था उसको कहा हमने pulmonary valve, एओर्टा के पास जो वॉल है उसको हमने कहा aortic valve. And the function of the valve is to prevent the backflow of the blood. Okay, अब अगर मैं बात करूं कि pulmonary valve और एओर्टिक वॉल, इन दोनों को एक कॉमन नाम भी दिया गया है, which is called as the semi lunar valve, which is called as a semi lunar valve. Okay, if I am talking about semi lunar valve means I am talking about this and this valve, but if I want to specify particularly pulmonary valve तो I will say I am talking about the pulmonary valve. So semi lunar valve दोनों को मिलके हम कहा कहते हैं सेमी ल्यूनर वॉल। क्लियर है? अब ये चीज आपको क्लियर हो गई। इसको वेना कैवा क्यों कहा? देखो इतना बड़ा वेन है, इतना बड़ा, ये छोटी सी है, तो ये जो वेना कैवा मतलब क्या हुआ, मतलब कैवल मतलब द बिगर साइज, क्या केव जैसा। ओके, So superior vena cava this is a vein carry deoxygenated blood to the heart. Heart से बाहर ब्लड कौन लेके जा रहा है? एओर्टा लेके जा रहा है। Heart के पास ब्लड किसने लाया? सुपीरियर वेना कैवा और इंफीरियर वेना कैवा ने लाया। अच्छा, अब ध्यान से देखना, ये जो स्ट्रक्चर है ट्राइकस्पिड वॉल, ये किस टाइप का स्ट्रक्चर है पता है? इस टाइप का स्ट्रक्चर है, इस टाइप का वन टू थ्री, और ये इस टाइप से क्लोज हो जाता है, मतलब जो ब्लड यहाँ से बाहर आए उसको अंदर नहीं जाने देता, राइट। अब यहाँ पे क्या आप ऑब्जर्व कर रहे हो, ये देखो वॉल कहाँ पे कनेक्टेड है, Heart का जो, जो वॉल है, वॉल को यहाँ पे कनेक्टेड है, ये जो जंक्शन है यहाँ पे, राइट। सो यहाँ पे जो Heart के वॉल को, ये जो वॉल है ये कनेक्टेड है with the help of muscle. आपने स्केलेटन में पढ़ा होगा, स्केलेटन में क्या आपने पढ़ा कि ये जो ह्यूमरस रहता है, ओके राइट, ह्यूमरस, ओके, इस टाइप का ह्यूमरस हो गया, राइट। और यहाँ पे एक मसल है, ओके, बाइसेप्स पकड़ लो, तो मसल है जो बोन को अटैच रहती है, वो कैसे अटैच रहती है? With the help of tendon attach रहती है। टेंडॉन क्या करता है? बोन एंड मसल को कनेक्ट करता है। मसल डायरेक्टली कनेक्ट नहीं होती है बोन को। यहाँ पे भी मसल वॉल को डायरेक्टली नहीं कनेक्टेड है, दोनों को कनेक्ट करने के लिए हमें एक स्ट्रक्चर की जरूरत है जिसको कहते हैं chordae tendineae, and this muscle is called as a papillary muscle. Very very important point, very very important. So the muscle which connects the wall with the wall of a heart, heart की दीवार को कौन कनेक्ट कर रहा है इस वॉल को? तो papillary muscle with the help of chordae tendineae. Very very important point, clear हो रहा है अबे। और यही पैपिलरी मसल यहाँ पे भी रहेंगे, यहाँ पे भी कॉर्डी टेंडिनी रहेगी, क्लियर है। अब बढ़ते हैं आगे, यहाँ पे देखो क्या हुआ, राइट। अब मुझे बताओ यार, यहाँ पे, यहाँ पे देखो, ध्यान से देखना है चीजों को। अब यहाँ से ब्लड निकल रहा है, ये पूरे बॉडी में भेजना है हमें। यहाँ से जो ब्लड निकल रहा है पूरे बॉडी में भेजना है, तो हमें बिल्कुल पावरफुली भेजना पड़ेगा। मतलब हमें क्या करना पड़ेगा, हमें इसको पावर देनी पड़ेगी। ये जो रूम है Heart में, ये जो अपने जो एक रूम है, टोटल फोर रूम्स की हम बात कर रहे थे, वन टू थ्री फोर, तो इसको हमें ज्यादा पावर देना पड़ेगा कि भाई तू जोर से भेज, तुझे ब्लड ब्रेन के पास भी भेजना है, तुझे जो ब्लड है ये टिप ऑफ द टो के पास भी तुझसे ब्लड फ्लो होना चाहिए, जाना चाहिए वहां पे, ओके। तो यहाँ पे इसको पावर देने के लिए लेफ्ट वेंट्रिकल क्या रहता है, लेफ्ट वेंट्रिकल की वॉल को ठीक बना दिया नेचर ने। Very very important point. So अगर आपको पूछा जाए एग्जाम में which of the following is having the thickest wall, left ventricle सबसे थिक रहता है मसल मास, राइट। अब देखो जो लोग हैं, राइट, जैसे हम क्या खाते हैं, बटर खाते हैं, घी खाते हैं, तो उसमें क्या होता है पता है, ये जो आर्टरीज है यहाँ पे कोलेस्ट्रॉल के प्लेक्स यहाँ पे फॉर्म हो जाते हैं। कोलेस्ट्रॉल के प्लेक्स नहीं दिखाई दे रहा है, क्या होता है, कोलेस्ट्रॉल के प्लेक्स फॉर्म हो जाते हैं, राइट। इस टाइप से कोलेस्ट्रॉल के प्लेक्स यहाँ पे फॉर्म हो जाते हैं। तो मुझे बताओ, अगर यहाँ पे मैं कोलेस्ट्रॉल के प्लेक्स यहाँ पे फॉर्म कर रहा हूँ, मतलब यहाँ पे ऑब्स्ट्रक्शन होगा, जो ब्लड बाहर जा रहा है, तो यहाँ पे जो लेफ्ट वेंट्रिकल है उसको और ज्यादा जोर लगाना पड़ेगा बाहर भेजने के लिए ब्लड को, और इसीलिए जो बाहर भेजना पड़ता है ब्लड को जोर से, उसको तो हम हाइपरटेंशन कहते हैं। इसलिए क्या होता है, ब्लड हाइपरटेंशन मतलब ज़्यादा फोर्स आप लगा रहे हो। So this is one of the reason cholesterol बढ़ जाना। This is how the cholesterol affects your heart. चीज़ें क्लियर हो रही है, ओके। सो लेफ्ट वेंट्रिकल और ज़्यादा वहाँ पे हाइपरटेंशन में लेफ्ट वेंट्रिकल जो है और ज़्यादा थिकर हो जाता है और उसको कहते हैं hypertrophy of the heart, right. उसके बारे में पढ़ेंगे हम, आगे चल के पढ़ेंगे। क्लियर हो रहा है? तो left ventricle is having a thickest wall. इसके बाद थिकेस्ट किसकी होगी मुझे बताओ, इसके बाद थिकेस्ट किसकी होगी? लेफ्ट एट्रियम को, राइट एट्रियम को तो यहाँ से यहाँ तक ही ब्लड भेजना है तो वो थिक नहीं है। लेफ्ट, लेफ्ट एट्रियम को यहाँ से यहाँ तक ही ब्लड भेजना है, वो थिक नहीं है। यहाँ पे देखो राइट वेंट्रिकल को यहाँ से लेके उसको लंग के पास भेजना है। So second structure which is having a thick wall is a right ventricle. After left ventricle के बाद राइट वेंट्रिकल की वॉल जो है थिक रहती है। चलो अब बढ़ते हैं आगे। क्लियर है? ओके, हाँ, तो ये चीज क्लियर हो रही है। इंफीरियर वेना कैवा, अरे पेन क्यों नहीं चल रहा है भाई? ओके, तो यहाँ पे देखो inferior vena cava superior vena cava के थ्रू ब्लड जो राइट एट्रियम में आ गया, फिर ट्राइकस्पिड वॉल के थ्रू राइट वेंट्रिकल में आ गया, राइट वेंट्रिकल से पल्मोनरी आर्टरी के थ्रू यहाँ पे लंग में आ गया, फिर लंग के बाद पल्मोनरी वेन के थ्रू लेफ्ट एट्रियम में भेजा गया, लेफ्ट एट्रियम से लेफ्ट वेंट्रिकल में भेजा गया। जो ओपनिंग है it is, it is guarded by the mitral valve. Mitral valve के बीच यहाँ पे एओर्टा के थ्रू ब्लड जो है बाहर बॉडी में भेज दिया जाता है, राइट। अब ये डायग्राम देख लो एनसीईआरटी की, राइट, अभी आपको आसानी से समझ में आ जाएगी, राइट। सो ये देखो vena cava, okay, so vena cava यहाँ पे ब्लड को ला रहा है। ये जो एसए नोड है, एवी नोड है, उसके बारे में हम नेक्स्ट सेशन में बात करने वाले हैं जब हम ईसीजी की बात करेंगे। सो ये देखो वेना कैवा ने ब्लड लाया, this is a right atrium, okay, this is a right ventricle, okay, and this is a left atrium, okay, and this is a left ventricle. Clear है? फिर से बताओ, right atrium, right ventricle, left atrium, left ventricle. चीजें क्लियर है? अब ध्यान से देखना है, ओके। अब यहाँ पे वेना कैवा के थ्रू डीऑक्सीजनेटेड ब्लड आया। पेन क्यों मुझे परेशान करता है यार, मुझे लगता है अब तक मुझे इसको यूज करना ही नहीं आया है। <laughs> ओके, सो वेना कैवा के थ्रू ब्लड आ गया यहाँ पे राइट एट्रियम में, ओके। उसके बाद ये देखो यहाँ पे ब्लड आएगा इस तरीके से राइट वेंट्रिकल में, ओके। यहाँ पे देखो कॉर्डी टेंडिनी है, पेपिलरी मसल है, बहुत इंपॉर्टेंट है। कभी-कभी पेपिलरी मसल रप्चर हो जाती है तो वॉल प्रोलैप्स हो जाता है, ब्लड जो है पीछे की तरफ चला जाता है, ओके। सो यहाँ पे देखो ब्लड यहाँ पे आ गया। राइट एट्रियम, राइट वेंट्रिकल के बाद ब्लड जो है पल्मोनरी वेन के थ्रू ये चला जाएगा, सॉरी पल्मोनरी आर्टरी के थ्रू ये चला जाएगा लंग के पास। ये देखो पल्मोनरी आर्टरी के थ्रू लंग के पास भेज दिया जाएगा। फिर उसके बाद लंग में ऑक्सीजनेशन होगा और थ्रू यहाँ पे ब्लड घूम के यहाँ पे रिटर्न आ जाएगा। यहाँ पे देखो पल्मोनरी वेन के थ्रू यहाँ पे ब्लड जो है लेफ्ट एट्रियम में भेज दिया जाएगा। लेफ्ट एट्रियम के बाद ये पे ब्लड जो है लेफ्ट वेंट्रिकल में भेज दिया जाएगा। दोनों के बीच में यहाँ पे पेपिलरी मसल आपको दिख रहा है, कॉर्डी टेंडिनी दिख रहा है। This valve is called as a mitral valve which is a bicuspid valve. और यहाँ पे देखो इस तरीके से एओर्टा के थ्रू ब्लड को बाहर भेज दिया जाएगा। ओके, चीज क्लियर हुई?
अब बढ़ते हैं आगे, ये सेम डायग्राम है, ओके। तो ये चीज क्लियर हुई। Location of the heart is in the thoracic cavity, origin of the heart, heart is originate from the mesoderm, mesoderm से मसल ओरिजिनेट होते हैं। Heart is a muscular structure, तो मसल से ओरिजिनेशन है। Covering is called as a pericardium septum. Yes, हमने देखा एट्रियोवेंट्री, एक इंटर एट्रियल सेप्टम है और एक इंटरवेंट्रिकुलर सेप्टम है। वॉल्स हमने देखे, ट्राइकस्पिड वॉल देखा हमने, बाइकस्पिड वॉल देखा हमने, सेमिलुनर वॉल देखा हमने, pulmonary valve देखा हमने, एओर्टिक वॉल भी देख लिया। Function of the wall, yes, it it's the function of the wall is to prevent the backflow of the blood. Wall का अटैचमेंट किस तरीके से रहता है, this is called as a chordae tendineae. ये जो हमने एक, आ, बुक में से लिया है ये पेज आपको दिखाने के लिए। अगर आप खुद के अगर नोट्स प्रिपेयर कर रहे हो तो इस तरीके से प्रिपेयर करना है। इसको कहते हैं कार्नेल्स मेथड। कार्नेल्स मेथड ये मेथड है for easy memorising the concepts. Okay, मतलब हमारा ब्रेन जो है अगर हम प्रॉपर सॉर्टिंग आउट करते हैं इंफॉर्मेशन को तो इजीली कैप्चर कर देता है। So that is the motive. तो यहाँ पे अगर जब आपको रिवाइज करना है तो यहाँ पे हाथ रख लो और इन पॉइंट्स को आप सिर्फ देखो, आपका ये पॉइंट जो है यहाँ पे रिकॉल होना शुरू हो जाएगा। So this is called as the sorting of the information and this is called as the Carnell's method. Okay, so valves are attach with the papillary muscle with the help of chordae tendineae. ये चीज भी क्लियर होगी। यस, मसल्स के पास ये जो मसल, ये स्पेशलाइज्ड, अ, मसल्स है Heart के पास, जिनके बीच में इंटरकनेक्टेड डिस्क रहती है, जिसके बारे में हम ईसीजी के सेक्शन में बात करेंगे, जो नेक्स्ट ट्यूटोरियल आना है ईसीजी, वहां पे। Blood supply of the heart, यहाँ पे बड़े लोग कंफ्यूज हो जाते हैं। ब्लड सप्लाई अगर मैंने पूछा तो क्या बोलोगे आप, right? Blood supply of the heart is coronary artery. Coronary artery is the artery which supplies blood to the heart. खुद भी तो उसको ब्लड लगेगा यार, तो, तो ये नहीं कि ऑक्सीडेटिव ब्लड आया वहां से उठा लिया, नहीं, उसके पास भी कोरोनरी आर्टरी है। वही तो जो हम एंजियोग्राफी करते हैं तो हम कोरोनरी आर्टरी की ही स्टडी करते हैं, वो सब देखेंगे, लेकिन यहाँ पे मत भूलना coronary artery. So heart gets its own supply with the help of coronary artery. ये चीज़ क्लियर हो रही है, फाइन। और कुछ बचा? ये चीज़ क्लियर हो गई। हम्म। तो यहाँ पे एक देख लो, हमने जो बात की थी tricuspid valve, okay, tricuspid valve की बात की थी, एक दो तीन, इस तरीके का आपको ट्राइकस्पिड वॉल दिखता है। बाइकस्पिड वॉल देखो, बाइकस्पिड दो कप्स हैं। अब इसको mitral valve क्यों कहा? माइट्रल मतलब बिशप के हैट जैसा, राइट? तो बिशप के हैट जैसा दिख रहा है, उसको कहते हैं माइट्रल, बिशप के हैट को माइट्रल कहते हैं। सो लाइक दैट, ओके, एक चीज़ सिंपल होगी। उसके बाद हमने देखा एओर्टिक वॉल और हमने देखा pulmonary valve. सो इस टाइप के रहते हैं वॉल्स, राइट? ये चीज़ क्लियर हो गई। सो गाइस, आई होप कि आपको जो Heart का स्ट्रक्चर ये क्लियर हो गया होगा। तो चीज़ों को मत भूलना, कॉर्डी टेंडिनी, पेपिलरी मसल, ये छोटी छोटी चीज़ें काफ़ी बार एग्जाम में पूछी जाती है। पेपिलरी मसल के बारे में पूछा जाता है। अगर आपके ये कंसेप्ट अभी स्ट्रॉन्ग अगर हो गए तो आपको ईसीजी और कार्डियक साइकिल समझने में बिल्कुल भी परेशानी नहीं जाएगी। So coming up next the ECG के बारे में हम बात करेंगे। So if you have any query do let me ask in the comment and do let me know if you find this tutorial help you. Thank you so much guys.